अच्छा हुआ रिशी दुर्वासा के लौटने के पूर्वी योराज हनुमान आ गए अब रिशीवर को इस चोरी के विशे में कुछ भी ग्याद नहीं होगा उनका रोश शान्त रहेगा पुत्र रिशी दुर्वासा पधार रहे हैं तुम कल प्रिक्ष के समीब अपने नियत स्थान पर पहुँच जाओ ताकि वो तुम्हे वापर देखकर निशिन्थ होकर अपना थब अरम कर सके कि अपने नियत स्थाना थान पर अपना थे लुभ झाल रहे हैं अपने रहे हैं प्रणाम रेशीवर, हनु मान का स्वागत पुनह स्वीकार कीजे. कल्यान हो पत्र, मैं अतियंत प्रसंद हूँ, मेरी यान उपस्थिति में तुमने कल्प व्रक्ष की सुरक्षा पूर्ण निष्ठा के साथ सुनश्चित की, अब मैं आश्वस्थ होकर अपना तप प्रारंब कर सकता हूँ. अवश्य रिशीवर, परन्तो उसके पूर्व, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ. रिशीद दुर्वासा को कुछ भी बताना, युवराज हनुमान के लिए अहितकर हो सकता है. कहीं वो कोपित होकर युवराज को शाप ना दे दे. आपके जाने के पश्चात, जब मैं कल्प रिक्ष की रक्षा कर रहा था। हनुमान, मैं तुम्हारी बात अवश्य सुनता, कि इन तो अभी समय नहीं है. मुझे अपना तप्रारंब करना है. अन्य था ये शुम मूरत निकल जाएगा. पत्स हनुमान, इस तपस्या में अने को माँ और वर्ष भी लग सकते हैं. तुम्हें पूरी सतर्प्ता के साथ इस इस्थान पर कल्प रिक्ष की रक्षा करनी होगी. रेशिवर, आप निश्चिन्त रहिए. अनुमान इस बार पून्तह सजग रहेगा. आपके तप अथवा कल्प रिक्ष पर कोई आज नहीं आने देगा. सर्वे भवन्तु सुखिन, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्रान पश्यन्तु, मा कश्चित दुख भाग भवेत. ओम्ध्र शान्तिरं तरिक्षम शांतिरृत्वी शांति रापह, शांतिर आउषधय शांति है। शांति रे ब्रह्महा शान्ति है सर्वम शान्ति है शांति रे वा शान्ति है सामा शान्ति रेधि ओं। रहन दिवस आवत और जावत रित्वेनित नए रूप देखावत शीत ग्रिश्म वर्शा सब बीते हनुमत भूख प्यास सब जीते दुर्वा साभय जप मेलीन के सिरिनन्दन रक्षा कीन रिशित अप पर आचना आई हनुमत अपना भचन निभाई ते राथा बाबली हनुमत की रुचिकर लीला राम भगत की जे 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 रगुनंदन्यराम जे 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 बाबली हनुमान जे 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 रगुनंदन्यराम जे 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 माबली हनुमान कर दो महाराज केस्री आपका सवभाग यह है कि आपको हनुमान जैसा फुत्र मिला इसके कारण ही मैं अपना तप्पून कर पाया क्षमा कीजिये रिशिवर मैं आपकी क्रिपा का पात्र नहीं करप्रक्ष की रक्षा में मुझसे भारी भूल हुई थी रिशिवर सदे भर मुचित बिवार कर सत्त बोलने वाला हमारा पुत्र रिशिद रुबासा से भी कुछ नहीं जिपाएगा आपके जाने के पश्चात युपाक्ष नाम के एक असुर ने उसने कल्प रिक्ष को यहां से चुराकर उन्हें पाताल लोग ले गया था परन्तु मैंने आपके आशिर्वात और माता लक्षमी की वर्दान की सहायता से पाताल लोग जाकर उस युपाक्ष का वद्द किया कल्प रिक्ष को लोटा लाने में सफल रहा परन्तु उससे मेरी भूल समाप्त नहीं हो जाती रिशिवर मेरी भूल के लिए मुझे आप अवश्यत अन्दीची रिशिवर हे इश्वर रिशिव दुर्वासा कहीं मेरे पोत्रों को कोई अनात कावी श्राप ना देदे जिस कारे के लिए तुम्हे वर्दान मिलना चाहिए वत्स हनमान उसके लिए मैं तुम्हें दंड देकर तुम्हारे साथ अन्याय कैसे कर सकता हूँ परन्तु रिशिवर मैं चकत हो उस असुर ने मेरे कारे में हस्ता छेप करने की मूट कैसे की अवश्य किसी के उकसाने पर उसने इतना बड़ा दुस्ता हस किया होगा उसके क्रत्थ के लिए तो तुमने उसे दंडित कर दिया हनमान चिंत उसके सहयोगियों को भी दंड वश्य मिलना चाहिए क्या तुम्हें ग्यात है हनमान इस छडियंत्र में और कौन भागिदार था मैंने लंकेश रावन और माराज वाली को बचन दिया है मैं असत्य नहीं कह सकता परन्तो यदि सत्य कहा तो रावन के साथ वाली भाई अभी रिशी दुरवासा के कोप का ग्रास बनेंगे अब क्या करें हनमान रिशी वर को उनके प्रश्न का क्या उत्तर दे अनमान ये कार ये किसी एक व्यक्ति का नहीं बताओ इस क्रत्य में उस दुष्ट असुर्य पाक्ष के साथ और कौन-कौन सम्मिलित था ये तो बड़ी दुविधा उत्पन हो गई है वाली भाईया भले ही इस क्रित्य में सम्मिलित थे किन्तु मैं वाली भाईया को संकट में नहीं डाल सकता सदेव स्पष्ट पूलने वाला हनुमान हाज इतने असमंजस में क्यों पढ़ गया यदि हनुमान को कुछ गयात है तो बता देना चाहिए रिशी दुर्वासा हनुमान की इस बात पर भी क्रोधित हो सकते हैं मेरे लाल को इस संकट से बचाना प्रभू तुमारा ये मान भी कुछ कह रहा है हनुमान कोई बात ने मैं त्रकाल दर्शी हूँ भूद भविश्य वर्तमान सब देख सकता हूँ मैं अपने अंतर चक्षों से अभी ग्यात कर लूँगा कि इस दुष्क्रत्य में कौन-कौन सम्मिले था ये तो अनर्थ हो जाएगा अब वाली भाया को रिशी वर के खोप से नहीं बचा पाऊंगा मैं कि यदि तुम उस कल्प व्रिक्ष को चुरा कर यहां पातालोग में ले आए तो तुम उसकी साहता से पातालोग को भी गर्व के समान वैबवशाली बना सकते हो आप दोनों का कौन सा प्रियोजन से धोगा इससे प्रत्वी पर उसका आवान रिशी दुर्वासा ने किया है तुम उस कल्प व्रिक्ष को चुरा सकते हो और यदि तुमने ऐसा किया तो रिशी दुर्वासा कुपित होकर उस मर्कट को शाफ दे देंगे हनुमान! क्यों नहीं बताया तुमने के यह दुश्क्रत्य है दामण वाली ने कराया है क्यों बचाना चाहते थे तुम उन दुश्टों को क्या तुमें ग्यात नहीं कि अपराद करने वाले को बचाने वाला भी अपराद ही माना जाता है शमा करें लिशीवर अपराद करने वाला यदि कोई अपना हो तो अपना मानते हो तुम उन दुश्टों को उनके कारण तुम्हें मेरा श्राफ मिल सकता था हनुमान तुछ दुर्वासा को अपनी स्वार्थ सिद्धी का माध्यम बनाया तंड भोगेगा वो वाली और भोगेगा वो नशानन झाल बनाफ मेरा श्राफ मिल दुक बनाया खर्वाफIC उंपवाई में बनाया मेरा संदूर पात्र, तावड़ा अफ्षकुन, कहीं स्वामी, में नहीं मेरे स्वामी लंकेश तो आपके परम भग देखना, इस बात का संकेत है कि इसके स्वामी पर अवश्य कोई संकट आने वाला है अब मेरे स्वामी लंकेश तो आपके परम भग देखना, प्रप्यान की रक्षा कर, रिशे विशर्वा, स्वामी के पिता श्री पिता श्री प्रणाम पिता श्री स्वाग्यवती भाव आप अचानक यहाँ पुत्री मंदोदरी तुम्हारी शंका निराधार नहीं है रावन पर वास्तों में बड़ा संकट आने वाला है महार्शी दुर्वासा का कोब लंकेश का सर्वनाश कर देगा यहाँ क्या कह रहें पिता श्री? सब बताने के लिए अभी समय शेष नहीं है पुत्री मंदोदरी दुर्वासा रिशी को मात्र तुम्हीं रोक सकती हो शेगरू ने रोको अन्यथा अनर्थ हो जाएगा रावन का जीवन संकट में है धूर्थ वाली अब भोगोगे तुम अपने दुश्क्रत्य का फाल क्या क्योरू, लंकेशरावण दुक्स劑 का शाफ़ के साथ वाली भाहिया को विशापएद होना पड़ेगा कயसे रोकू मैं रिशीवर को रिशीवर हनुमान के वंति है वाली भाहिया को शाप मत दीजिए शमा कर दीजें वाली भाहिया को तोर्त है वाली, चमायोग्य नहीं है वो दुष्टों को चमा करना उनकी दुष्टता को बढ़ावा देना होता है चमा को हमारी तुरबलता मानकर वो और प्रबलता से पाप करने लगते हैं उस वाली के पाप का दंध है श्राप दोसे फोगना ही होगा मैं आत्रे दुर्वाष्था जाग देता हूँ याभी इसी छड़ से सर्मना शोरा आरंब हो जाएका पुस्तुस्तुलाई घूरीशिवः, लुक जाये शमारीशिवः शमारीशिवः नशमा, मैं लंकेश रावन की पत्नी मंदोद्री, दया कीजिये निशिवर, दया, दया कीजिये मुझवर, यू यू शाव देकर मेरे सौभा के सिंदूर को नश्मत कीजिये. शमा याशना उसके लिए की जाती है जो शमा के योग योग हो. मुझवे रोकने से क्या होगा महरानी मंदोद्री, क्या आपने कभी अपने पापी पती को पाप करने से रोका? पाप कर्म सदैव मनुष्य को पतन के अंधकार भरे मार की ओर ले जाते हैं. अपने अंध का द्वार उसने स्वेम खोला है. इस पाप का फ़ल उसे भोगना ही होगा. दया किजी रिशीवर. मैं मानती हो विया धर्म के मार्ट पर चल रहे हैं. मैंने उने बार बार समझाया कि तुन पर मेरा कोई प्रभाव नहीं पड़ा. ऐसे अधर्मी श्रिष्टी पर बोज होते हैं मारानी. ऐसे अधर्मियों का सर्वनाश होना ही चाहिए. पितु रिशीवर. मैंने तो आपके प्रती कोई अपराद नहीं किया. मुझे आप इस डर्म का भागी क्यों बना रहे हैं? इस अबला नहारी को दिया की भीक्षा दे दीजिए. उनके सर्वनाश का अर्थ है, पेरे सो भागी सिंदूर का मिट जाना. भागी सिंदूर नहीं कलंक है वो तुमारी मांग का. ऐसे कलंक का मिट जाना ही उचित है. आप मुझे पन्हें रोकने का प्रयास न करें. कहीं ऐसा नहों के आपके पती के सासाथ, आपको भी मेरे श्राप का भागी बनना पड़े. जावर, वाले, अब भोगो अपनी करनी का दान्ड. नहीं, रिशिवर, शमा, रिशिवर, शमा, नहीं, रिशिवर, लंके शावन के साथ साथ वाली भया को भी शाप मिल जाएगा. वाली भया को शमा कर दीचे, रिशिवर, शमा कर दीचे. हनुमान! रिशी दुर्वासा ने तो अपने कमंडल से जल निकाल कर हत्यें ने मिले लिया कहीं हनुमान को शाप ना दे दे वो ऐसा ही प्रतीत होता है कहीं वाली को रक्षित करने में रिशी दुर्वासा क्रोधित होकर हनुमान को ही शाप ना दे दे